और लगातार पेट्रोल डीजल की खीमतों में बढ़ूतरी और टैक्स के चलते यमनानगर विश्व प्रसिद प्लाइवुड उद्योग पर अब पिछडने लगा है ऐसे में प्लाइवुड उद्योग को सरकार से राहत की दरकार है पूरे भारत में प्लाइवुड की 3300 फैक्ट्रिया हैं जिसमें 1000 फैक्ट्रिया आकेले यमनानगर में हैं जहां 3 लाग से अधिक मजदूर काम करते हैं शेहर का हर तीसरा व्यक्ती इस उद्योग से जुड़ा हुआ है औल इंडिया प्लाइवुड असोसियेशन की राष्ट यद्धक्ष देवेंदर चावला का कहना है कि यमनानगर से प्लाइवुड देश के लगभग सभी राज्यों में जाता है लेकिन अब भाड़े में 15-20 प्रतिशत का इजाफा होने से खरिदार पीछे हटने लगे हैं ऐसे में लोग अपने इलाकों से प्लाइवुड लेने लगे हैं जिसके चलते ही यमनानगर का उद्योग पिछरने लगा है देविंदर चावला का मानना है कि अगर अन्य टैक्स GST में शामिल कर दिये जाएं और टैक्स का सरली करन कर दिया जाए तो इस उद्योग को बचा जा सकता है कि लोगों को बाड़े तेज होने की वजए से वो लोगों नहीं जमनागर से मुखमूर लिया जब माल बिके करना ही तो हम लोग बनाएंगी कहां से बनाएंगे रिए तो इतना जाई तीन लाट लोग जमनानगर के अंदर लेवर जो इन्वाल है इसे एक अजार कि आजिए उनट के लिए इतना बड़ा शेयर का हर चोथा-फार फान्चवाज आदमी हमारे से प्लाइवोर से प्लाइवुड से जुडा हुआ है कि यह जब यह प्लाइवूर्टि इंदभ बैठरी है तो यह गौरा जमनागर शायर्टरक़्ी से बहुत बिठ़र जाएग कि आप उसको जी एस टी में लिया आएं तो कम से कम यह 20-30 कर पर कम जाएं जिमेदार बचेगा ट्रक वाला बचेगा हमारी इंडस्टी बचेगी आप गाहत बचेगा तो मेरी सरकार से है कि जो हलात इसको खराब होरें उसको रोकने के लिए जितनी जन्दी लेंगे ये इंडस्टी अमरी सरवाइब करते है